एक्जाम्पल नंबर थ्री, रीड़ दा फॉल्विंग इंफोर्मेशन केरफुली टू अंसर दा कोशन गिवन ब्लो, आपको बोला किया नीचे दी हुई इंफोर्मेशन को आपने बड़े ध्यान से पढ़ना है और जो कोशन से नीचे उनके अंसर देने हैं, आपको क्या इं आपको बोला जो ए मल्टिप्लाइ जो मल्टिप्लाइ है उसका मतलब का है ब्रदर है, ए इस ब्रदर ओफ बी, ए डिवाइड बी मेंस बी इस फादर ओफ यह उल्टा है, इसमें उल्टा लिखा हुआ है, ए डिवाइड बी का मतलब का है, जो बी है, जो मींस बाद में आया बी इस father of A, ठीक है, a plus b का मतलब क्या है, a is sister of b, a क्या है, बहन है b की, a minus b means a is mother of b, a minus b का मतलब क्या है, a is mother of b, अब question number 1 जो है आपके पास उसमें बोला गया, which of the following means, q is paternal uncle of k, आप इसको यह बोला गया है, इन में से जो तीन यह आपको यह, a, b, c करके जो option दी हैं इसके पेटर्नल अंकल, पेटर्नल अंकल क्या होता है, चाचा, जो Q है वो चाचा है किसका, K का, आपने A, B और C इनको चेक करना है, तो तिनों इनको चेक करना है और बताना है कि किसमें Q चाचा बनता है, K का, सबसे पहले हम A को चेक करते हैं, A, A बनाते हैं, देखते हैं, A क्या ब M multiply Q, ठीक है, आपने करना है, दो दो पकड़ने है, K और P को पहले पकड़ना है, ठीक है, फिर आपने पकड़ना है, P divide M, फिर बाद में आपने पकड़ना है, M multiply Q, ठीक है, तो यह तीन बनेगे हमारे, K multiply P information निकालेंगे हम इसमें से, और दूसरे नमबर पे हमारा P दिवाइड एं इसकी information निकालेंगे और तीसरे नमबर परंपर एम फिगल उसकी information कि करते हैं multiply का मतलब क्या हमार पास multiply का मतलब है brother ठाक है तो जो पहले वाला a वह b का brother है तो यहां पर के हो जाएगा क्या information निकली के is brother of किसका P का brother of P ठीक है दूसरा का है P divided M divided का मतलब क्या है father divided का मतलब father तो है लेकिन थोड़ा यह थोड़ा अलग है A divided B का मतलब क्या है B is father of A means जो बाद में आया है जो right hand side पे है वो father होगा left hand side का जो पहले आया है ठीक है तो यहां पर कोन आया है बाद में M तो M father बनेगा M is father किसका of P father होगा P का ठीक है यह बाकियों से अलग है divide वाला ठीक है M multiply Q M multiply Q का मतलब क्या है पहले multiply देखते है कहां पर यहां पर आया है A is brother of B वही है तो पहले वाला जो M होगा वो क्या बनेगा M is brother of Q ठीक है बन क्या M क्या है भाई यह किसका Q का ठीक है जी अब इसको plot करते है जो हमें information आई है उसको plot करते है K is brother of P यह K है यह brother है किसका P का फिर बोला गया M is father of P M जो है वो father है किसका P का तो M के उपर प्लस आएगा क्योंकि M का gender क्या है male है वो father है P का जो लास्ट आपको information निकाल लिया आपने M is brother of Q M क्या है भाई है किसका Q का तो M भाई है Q का Q यहाँ पर आजएगा M उसका भाई बन गया Q के बारे में कुछ नहीं पता Q male है female है कुछ नहीं बताया ठीक है अब आपसे यह पूछा था which of the following means Q is paternal uncle of K Q को आपने क्या बनाना था चाचा बनाना था K का इसमें क्या बन रहे है तेको इसमें तो कुछ बनी नहीं सकता क्यूकि क्यों के जेंडर के बारे में नहीं पता Q के बारे में ना male है female कुछ पता ही नहीं तो आप इसको चाचा बना भी नहीं सकते पर मैं बता जाता हूं क्या बन सकता है, के का भाई या बहन पी होगी, ठीक है, होगा या फिर, और पी का फादर कोन है, M है, पी का बाप कोन है, M, अगर पी का फादर M है, तो के का भी तो फादर होगा, ठीक है, तो पी और के क्या होगे, भाई बहन होगे, भाई बहन होगे, है कि और एंहीं दोनों का फादर है अब फादर का बहाई या बहन कौन пойдऊगी कुँँ ओगा बहाई भी और बहन भी होसकता एक यूप जेंडर के बारे मैं नहीं पता ना कुछ भी ऊ-सकता है तो जो के का क्या लगेगा तो दो दो लग सकते हैं या तो उसका वो चाचा लगेगा या फिर उसकी बुवा लगेगी क्यूंकि आपको Q के जैंडर के बारे में नहीं पता पर इतना पता है के के का जो फादर है उसका भाई या बहन होगी वो Q हना तो Q क्या लगा है पहली स्टेट्मेंट के हिसाब से एक पैटर्नल अंकल आएगा पैटर्नल अंकल और पैटर्नल आंट पैटर्नल आंट ऑफ किसकी के की तो शोर नहीं है दो हो सकते हैं क्यूंच चाचा भी हो सकता है बुवा भी हो सकती है ठीक है चाचा भी हो सकता है या फिर का हो सकता है बुवा भी हो सकता है ओके तो पहले जो तो A था, उससे तो हमारा अंसर नहीं आया, अब B चेक करते हैं, B पार्ट में क्या बोला गया है, K multiply B, एक तो आया, K multiply B, B divide N, फिर आप लिखोगे B divide N, अगला है N multiply Q, N multiply Q, और चोथ है Q multiply D, ठीक है, यहाँ पर चार साइन है, और उन साइनों के साइड में जो हैं, दो आपके जो alphabet लिखे हो हैं, वो आपने साथ साथ में ले लेने हैं, उठा लेने हैं, ठीक है, ऐसे बना लेना है, अब इन सब में से क्या information निकलती है, वो देखते हैं, ठीक है, पहले K multiply B, multiply का मतलब क्या है, ब्रदर, A is brother of B, A multiply B का मतलब है, तो K multiply B का मतलब क्या आजेगा, K is brother, of B, ठीक है, दूसरा है, B divide N, divide का मतलब क्या है, father, तो इसमें से क्या आएगा, ये जो divide वाला है, वो थोड़ा क्या है, उल्टा है, जो दूसरे नमबर पर बंदा है, B है, यहां पर देको, B पहले आएगा, इसमें N पहले आएगा, N is father of B, समझे ना, आप देको A divide B था, उस father of A, तो यहां पर B divide N है, तो हम क्या लिखेंगे, N is father of B, मैं सेकिंड नमबर वाले को पहले लिखेंगे, और पहले नमबर वाले को बाद में लिखेंगे, फिर है N multiply Q, multiply का मतलब क्या brother, तो A पहले आएगा, और B बाद में आएगा, जिसका जिकर पहले हुआ, वो पहले आए और जिसका जिकर बाद में हुआ है, तो इसमें क्या हुआ, N is brother of Q, और जो last है Q multiply D, यह भी multiply ही वाला, यह भी क्या आजएगा, Q is brother of D, यह हमने information निकाल लिए, अब इसको plot करते हैं, के इस brother of B, के का है, भाई है किसका, B का, तो के के उपर प्लस लगा लो, के भाई बना लिया मैंने B का, ठीक है, color मैं change कर लेता हूँ, N is father of B, N के father है, किसका, B का, N के उपर प्लस लगा हो, क्योंकि N father है, उसका gender पता लग गया, male है, B का वो father है, N is brother of Q, N भाई है, Q का, पता लगा है, Q उसका, Q का, N का है, भाई है, और लास्ट में Q is brother of D, Q भी भाई है, किसका, D का, यह आपका, plot कर दी है, हमने सारी information, तो अब बताओ, जो Q है, वो, K का, चाचा लग रहा है गया, यही बताना आपने, तो K का, भाई है, बहन B, होगी है, होगा, और B का father को है, N, त तो K, K father है, जो N, K का father है, जो N, उसका भाई कोन है, Q, और पता है, Q male है, भाई है न, पता है, तो क्या लगा उसका, K, K father का भाई है, चाचा लगा न, हाँ, यहाँ बन गया, देखो, second option, जो हमारा B part है, उससे हमारा क्या बन रहा है, जो उसने बोड़ा, Q is paternal uncle of K, बन रहा है, अब बचा C, C को भी चेक करना पड़ेगा, कि अब इसमें भी बन जाए, तो अब C चेक करते हैं, Q multiply L, एक तो यह है, L divide R, दूसरा L divide R है, तीसरा R multiply K, ओके, हमने इन तीनों की information निकाल ली है, क्या बनती है, ठीक है, multiply का हमें पता है, मतलब A multiply B का मतलब कहता है, A is brother of B, तो यहाँ पर क्या बन जेगा, Q is brother of L, क्यों क्या है, brother of L, दूसरा है, L divide R, देखो, divide वाला क्या है, A multiply B means, B is father of A, जो दूसरे वाला होगा, जो right hand side वाले पर होगा, वो father होगा, left hand side वाले का, तो यहाँ पर क्या बनेगा, R क्या बनेगा, father बनेगा, किसका, father of L, ठीक है, और लास्ट इंफोर्मेशन है, R multiply का मतलब, brother है, आपको पता है, तो R is brother of K, R क्या है, brother है, किसका, K का, ठीक है, ओके जी, चलो हम इसको plot कर लेते हैं, plot करते हैं, plot कैसे करना देखते हैं, ठीक है, पहले बना, Q is brother of L, Q क्या है, brother है, किसका, L का, तो L का भाई मैंने Q बना लिया, Q के उपर क्या लगा दिया, प्लस, उसका जैंटर पता लग गया, आपको कि वो मेल है, तो आगे बोला गया, R is father of L, L का father कोन है, R है, तो R के उपर लगा हो, प्लस, क्यूंकि R का जैंटर पता लग गया, R मेल होगा, father है, उसका L का, तो जो लास्ट जो इन्फोर्मेशन है, R के पास होगा, R is brother of K, R किसका brother है, K का, तो साथ में क्या जैंटर के आजएगा, ठीक है, पर K के जैंटर के बारे में भी आपको नहीं पता, नहीं पता आपको जैंटर L का, ठीक है, ठीक है, तो अब आपने पताना, क्यूं क्या K का चाचा लगा, नहीं, लग नहीं सकता, क क्यूं नीची आ गया, चाचा तो उपर लगेगा, K को नीची होना चाहिए था, क्यूं को उपर होना चाहिए था, क्यूं नीची आ गया, तो क्यूं क्या लगा K का, इसकी हिसाब से लगा K के भाई का बेटा है, तो आपको पता है, अगर L का फादर R है, तो R क्यूं का भी भाई का बेटा बैटा तो यहां पर तो क्या लगा बतिजा तो सी आप्शन का है क्या आएगा क्यूआ लगा क्यूआ क्यूआ अरок इस न्यफ्यू भतिजा नेफियू ऑफ लूब के तो यह में नहीं चाहिए था यह जो नोंई फूछता क्यों इस प्रेटरनल फ़फ के चाचा बता बनाना था हम ने हैने यह नहीं बना तो यह भी हमारा नहीं बना पहला भी नहीं बना और हमारा अंसर प्लूम हए बी 1db